अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, मेरा नाम है डॉक्टर इमरान खान दादा और आप देख रहे हैं Medical Aspirants. आज हम जिस टॉपिक को डिस्कस करने वाले हैं वो है होम्योस्टेसिस। होम्योस्टेसिस जो है वो हमारे इंटर की बुक का फर्स्ट चैप्टर भी है और आज का हमारा टॉपिक भी है। सबसे पहले हम होम्योस्टेसिस के बेसिक कॉन्सेप्ट सीखेंगे और देखते हैं कि होम्योस्टेसिस असल में है क्या, फिर इसके बारे में कुछ इसके डिटेल पढ़ते हैं। होम्योस्टेसिस एक ऐसा मैकेनिज़्म है जो हमारे बॉडी के इंटरनल कंडीशन को एक टॉलरेबल लिमिट में रखता है। हमारे बॉडी के दो इन्वायरमेंट होते हैं, एक एक्सटर्नल इन्वायरमेंट होता है, दूसरा इंटरनल इन्वायरमेंट होता है। ये जो एक्सटर्नल इन्वायरमेंट है ये हमारे इंटरनल इन्वायरमेंट को अफेक्ट करता है, लेकिन एक्सटर्नल इन्वायरमेंट के साथ प्रॉब्लम ये है कि वो कभी भी कांस्टेंट नहीं रहता, वो वेरिएबल रहता है, वो चेंज होता रहता है, जिसकी वजह से हमारा इंटरनल इन्वायरमेंट भी चेंज हो सकता है। हमारे इंटरनल इन्वायरमेंट में किसी भी किस्म की कोई भी चेंज जो है वो हमारे लिए बिल्कुल भी फेवरेबल नहीं होती, इसलिए हमारी बॉडी इस इंटरनल इन्वायरमेंट को एक स्टेडी लिमिट में रखने के लिए, एक नॉर्मल लिमिट में रखने के लिए हमारे बॉडी में एक मैकेनिज्म होता है, उस मैकेनिज्म को होम्योस्टेसिस कहते हैं। होम्योस्टेसिस जो होता है ये हमारे बॉडी के तमाम फंक्शन फंक्शंस को ऑप्टिमम लेवल या ऑप्टिमम रेंज में रखता है। होम्योस्टेसिस के मैकेनिज्म के लिए हमें एक पूरा एक सिस्टम चाहिए होता है और इस पूरे सिस्टम के अंदर सबसे अहम बात यह है कि बॉडी में आने वाली किसी भी किस्म की चेंज को चेक किया जाए और उसके बाद बैलेंस किया जाए। हमारे बॉडी का जो चेक और बैलेंस का मैकेनिज्म है ये फीडबैक मैकेनिज्म कहलाता है और होम्योस्टेसिस ऑपरेट करता है थ्रू फीडबैक मैकेनिज्म। अब होम्योस्टेसिस के एक सिस्टम को पूरा कंप्लीट करने के लिए हमें तीन चीज़ों की रिक्वायरमेंट होती है। सबसे पहले हमें सेंसर्स चाहिए, जिनको हम रिसेप्टर भी कहते हैं, और इनका काम होता है किसी भी किस्म की चेंज को डिटेक्ट करना। उसके बाद हमें एक कंपैरेटर चाहिए होता है, जिसको हम सीएनएस भी कहते हैं, और ये होता है हमारा एनालाइजिंग सिस्टम, यानी किसी भी किस्म की चेंज को हमारे रिसेप्टर डिटेक्ट करने के बाद फौरी तौर पे ब्रेन को इन्फॉर्म करते हैं, मतलब सीएनएस को, और सीएनएस उस इंफॉर्मेशन को पहले रिसीव करता है, फिर एनालाइज करता है और उसके बाद डिसाइड करता है कि इस इंफॉर्मेशन को या ये जो भी चेंज आई है इसको नॉर्मल कैसे किया जाए। उसके बाद इस सिस्टम में जो तीसरी इंपॉर्टेंट चीज़ इन्वॉल्व होती है वो है इफेक्टर, और इफेक्टर वो ऑर्गन होते हैं जो कि इस चेंज को फिर से नॉर्मल कर देते हैं। अब इफेक्टर आमतौर पे या तो मसल्स होते हैं या फिर ग्लैंड्स होते हैं, इसके अलावा इफेक्टर्स नहीं होते।
इस डायग्राम के ज़रिए से हम समझने की कोशिश करते हैं कि होम्योस्टेसिस का मैकेनिज्म किस तरीके से ऑपरेट करता है। अब सबसे पहले हमारे बॉडी में किसी भी किस्म की कोई भी चेंज आती है, उस चेंज को आपके सेंसर्स मतलब कि रिसेप्टर उसको रिसीव करते हैं और रिसीव करने के बाद सीएनएस तक उसको इन्फॉर्म कर देते हैं और सीएनएस उस इंफॉर्मेशन की बेस पर एक इफेक्टर ऑर्गन को डिसाइड करता है। डिसाइड करने के बाद उस चेंज को नॉर्मल करना शुरू कर देता है। जैसे ही वो इंटरनल कंडीशन हमारी नॉर्मल होने लगती है, एक और मैसेज सेंड होता है, जाता है सीएनएस पे और ये मैसेज उस सारे प्रोसेस को रोक देता है। अब हमारा सीएनएस जो था वो एक प्रोसेस के ज़रिए से किसी भी किस्म की चेंज को नॉर्मल कर रहा था और नॉर्मल होने के बाद दूसरा सिग्नल जाता है सीएनएस की जानिब कि अब कंडीशंस नॉर्मल हो चुकी है तो सारे प्रोसेस को रोक दिया जाए। इसकी एक बड़ी बेहतरीन एग्जांपल ये कि अगर हमारे बॉडी का टेम्परेचर इंक्रीज़ होना शुरू कर दे तो इसको आपके रिसेप्टर मतलब थर्मो रिसेप्टर जो आपकी स्किन के अंदर मौजूद होते हैं, ये फौरी तौर पे इसको डिटेक्ट करते हैं। डिटेक्ट करने के बाद इन्फॉर्म करते हैं आपके ब्रेन को और ब्रेन इफेक्टर ऑर्गन मतलब स्वेट ग्लैंड्स के जरिए स्वेटिंग कराना स्टार्ट कर देता है। और इस स्वेटिंग के जरिए जैसे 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 आपके बॉडी का टेम्परेचर नॉर्मल होने लगता है तो एक और मैसेज जाता है सीएनएस पे कि टेम्परेचर अब नॉर्मल हो गया है और अब इस प्रोसेस को स्टॉप कर दिया जाए और अल्टीमेटली आपकी स्वेटिंग का प्रोसेस रुक जाता है। हमारी बॉडी के अंदर इस होम्योस्टेसिस को मेंटेन करने के लिए जो कम्युनिकेशन सिस्टम होता है उसमें ये सब कंपोनेंट्स इन्वॉल्व हैं। मतलब एक स्टिमुलस, स्टिमुलस जिस तरह के आपको पता है किसी भी किस्म की चेंज को स्टिमुलस कहते हैं। हमारे बॉडी के इंटरनल या एक्सटर्नल इन्वायरमेंट में किसी भी किस्म की अगर कोई चेंज आ जाए, that change is called stimulus. इस स्टिमुलस को डिटेक्ट करने वाले सेल्स रिसेप्टर कहलाते हैं और रिसेप्टर इसको आपके लिंकेज सिस्टम, लिंकेज सिस्टम यहाँ पर वंस अगेन सीएनएस को ही कहा गया है क्योंकि सीएनएस आपका सेंसर और इफेक्टर मतलब रिसेप्टर और इफेक्टर दोनों के बीच में एक लिंक का काम कर रहा होता है, इसलिए इसको लिंकेज कहा गया है। और इफेक्टर जैसे ही उस चीज़ को, उस चेंज को नॉर्मल कर देते हैं, दिस इज कॉल्ड रिस्पॉन्स। अब कम्युनिकेशन के बाद हमारे एनिमल्स में या ह्यूमन के बॉडी के अंदर कम्युनिकेशन के दो सिस्टम्स पाए जाते हैं। एक एंडोक्राइन सिस्टम होता है, दूसरा नर्वस सिस्टम होता है। एंडोक्राइन सिस्टम जो होता है ये ऑपरेट करता है थ्रू हार्मोन्स, और आपको पता है कि ये हार्मोन्स के ज़रिए से जो भी हमारे बॉडी के अंदर एक्टिविटीज़ कंट्रोल होती हैं ये केमिकल कोऑर्डिनेशन के हैंडिंग में आती हैं। तो ये हमारा नेक्स्ट चैप्टर होगा, नेक्स्ट टॉपिक होगा, तब उसमें देखेंगे हम इस चीज़ को। और इसके साथ साथ हमारे बॉडी के अंदर नर्वस कोऑर्डिनेशन का भी प्रोसेस चलता है। एंडोक्राइन सिस्टम हमारे।